Hey guys, welcome to technology YouTube channel. Guys, bank account से लेके डिजिटली कुछ ट्रांजैक्शन करने जाएंगे तो pan card यानी कि परमानेंट अकाउंट नंबर की ज़रूरत पड़ता है, जो इनकम टैक्स के द्वारा बनवाया जाता है। और इनकम टैक्स की ऑफिशियल साइट में जाके भी आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर इनकम टैक्स के द्वारा जो ऑथराइज्ड वेबसाइट है जैसे कि NSDL हो गया, और भी एक वेबसाइट है जहां पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। और कुछ ही मिनटों में आप ऑनलाइन मतलब डिजिटली pan card भी ले सकते हैं और फिजिकली भी ले सकते हैं। और pan card का जो इम्पोर्टेंस है वो तो आप जानते ही है। तो हम देखेंगे किस तरीके से ऑनलाइन में अप्लाई कर सकते हैं पैन के लिए, वो भी कुछ ही मिनटों के अंदर आपके परमानेंट अकाउंट नंबर एलोकेट कर दिया जाएगा इनकम टैक्स के द्वारा, और आपको फिजिकली भी मिल जाएगा कुछ दिन के अंदर। सो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, मैं पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा किस तरीके से आप ऑनलाइन में पैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, और वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो देख लेते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले आपकी मोबाइल पर या फिर कंप्यूटर पर ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च कीजिए पैन ऑनलाइन, और जैसे ही देख सकते हैं सर्च करेंगे पैन ऑनलाइन अप्लाई में क्लिक कर देंगे और सबसे पहला वाला जो साइट आएगा onlineservices.nsdl.com, तो ये वाला साइट को ओपन करना है। और यहाँ पे साइट ओपन होने के बाद देख सकते हैं tax information network of income tax department, यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन है और एक है रजिस्टर यूजर। अगर आपके पास टोकन आईडी है यानी कि टेम्पोरेरी टोकन आईडी, तो यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हैं टोकन आईडी, ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ देके। तो मैं फ्रेश अप्लाई कर रहा हूँ तो इसीलिए फ्रेश एप्लीकेशन को हम सिलेक्ट करेंगे यानी कि अप्लाई ऑनलाइन। और यहाँ पे पहला वाला है एप्लीकेशन टाइप, यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप सिलेक्ट करना है न्यू पैन, यहाँ पे है इंडियन सिटीजन के लिए और एक है फॉरेन सिटीजन के लिए, और यहाँ पे है कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या फिर करेक्शन के लिए थर्ड वाला ऑप्शन। तो मैं फ्रेश अप्लाई कर रहा हूँ इसीलिए न्यू पैन इंडियन सिटीजन इसको सिलेक्ट कर लिया। और कैटेगरी सिलेक्ट करना है individual, body of individual, trust, यहाँ पे आपके हिसाब से जो भी है कैटेगरी आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं इंडिविजुअल सिलेक्ट कर लिया और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन, यहाँ पे टाइटल में देख सकते हैं श्री, श्रीमती और कुमारी है, आपके हिसाब से आप सिलेक्ट कर लीजिए। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सरनेम डालना है, यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम डालना है। अगर आपके पास मिडिल नेम है आपके नाम में तो यहाँ पे मिडिल नेम डाल सकते हैं। और यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर। ध्यान दीजिए आपका जो भी मेल आईडी और मोबाइल नंबर होगा वैलिड होना चाहिए। और यहाँ पे कैप्चा कोड डालने के बाद बाय सबमिटिंग यहाँ पे चेक करना है और यहाँ पे फाइनली करना है सबमिट। तो मैं सब कुछ भरने के बाद सबमिट करता हूँ। सो गाइस, सब कुछ भरने के बाद यहाँ पे चेक कर दीजिए और चेक करने के बाद फाइनली कीजिए सबमिट।
और सबमिट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं online PAN application, we thank you for using online PAN application service of NSDL eGov, your request is successfully registered with token number. इस टोकन नंबर को कॉपी कर लेना है and the same has been sent to email ID provide in the PAN application. आपने जो मेल आईडी आपने दिया पैन एप्लीकेशन के टाइम पर, उस मेल आईडी पे भी टोकन आईडी चला गया है। और यहाँ पे नीचे देख सकते हैं kindly click below button to fill remaining PAN application form. तो सिंपल से मैं इस टोकन आईडी को एक बार कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे करना है continue with PAN application form. और गाइस कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं how do you want to submit your PAN application documents, submit digitally through eKYC and e sign paperless. Second है submit scan image through e sign NSDL portal जो है, और है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली। तो हम eKYC select करेंगे जो कि आधार से वेरीफाइड होके सबमिट करेंगे हम। और यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हैं whether physical PAN is required, yes. Application fee यहाँ पे नीचे की तरफ है इंडियन एड्रेस और फॉरेन एड्रेस के लिए टोटल देख सकते हैं यहाँ पे 101 रुपया 107 रुपया टोटल है इंक्लूडिंग GST। KYC digital के लिए मोड ऑफ एप्लीकेशन दो है और एक फिजिकल मोड है। सो यहाँ पे इसको येस रहने देते हैं। और नीचे की तरफ देख सकते हैं आधार नंबर, यानी कि आपको आधार जो नंबर है वेरीफाइड करना होगा। एंटर आधार लास्ट 4 डिजिट, तो मैं सिंपल सी यहाँ पे मेरा लास्ट आधार 4 डिजिट डाल देता हूँ। यहाँ पे है 9596। और यहाँ पे I here agree that my photograph as available in Aadhaar shall be printed on the PAN card. तो सिंपल से प्लीज सिलेक्ट में चेक करके येस कर देते हैं। और यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे full name of the applicant, यहाँ पे टोटल मेरा नाम है दिखाई दे रहा है, नाम और टाइटल है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट है, यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट करना है। सो मैंने जेंडर सिलेक्ट कर लिया। और यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट करने के बाद have you ever been known by any other name, यानी कि दूसरे किसी नाम को आपको जाना जाता है, मैंने नो कर दिया। और यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हैं डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स, यहाँ पे whether mother is single parent अगर है तो आप यहाँ पे येस कर सकते हैं या फिर नो रख सकते हैं। और यहाँ पे फादर्स नेम सरनेम देना है, यहाँ पे फादर्स की फर्स्ट नेम देना है, यहाँ पे मिडिल नेम अगर अवेलेबल है तो मिडिल नेम दे सकते हैं। और यहाँ पे मदर्स नेम ऑप्शनल है, चाहे तो आप दे सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं। सो मैं यहाँ पे भर लेता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं parent name is to be printed on PAN card, यहाँ पे फादर और मदर आपको जो चाहिए सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं सब कुछ भरने के बाद नेक्स्ट करता हूँ। और गाइस एप्लीकेशन के सबसे ऊपर आके सेव ड्राफ्ट कर लेते हैं, क्योंकि अभी तक हमने जो फिलअप किया टोटल सेव हो जाएगा ड्राफ्ट में। और मैंने सेव कर लिया। सो सबसे नीचे की तरफ जाते हैं और नीचे की तरफ जाने के बाद यहाँ पे मैंने जो बोल रहा था parents name to be printed on the PAN card, आपके फादर्स नेम प्रिंट करना चाहते हैं पैन कार्ड में या फिर आपके मदर नेम, आपको जो चाहिए आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो सिलेक्ट करने के बाद सिंपल सी कीजिए नेक्स्ट।
और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं source of income, salary, income from house property, no income, income from business and profession, income from other source, मैं नो इनकम कर दिया। और यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम सिलेक्ट करने के बाद नीचे की तरफ देख सकते हैं एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, यानी कि आपका कौन सा एड्रेस पर कम्युनिकेशन होगा pan card के लिए। सो हमने आधार से वेरीफाइड किया, इसीलिए आधार का जो एड्रेस है उस एड्रेस से मतलब एड्रेस में आएगा हमारा पैन कार्ड। तो डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपल से नीचे की तरफ जाएंगे और यहाँ पे telephone number and email details यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ISD code यहाँ पे हमारा इंडिया का सिलेक्ट करना है। सो इंडिया सिलेक्ट कर लिया। और यहाँ पे STD code मांग रहा है, मोबाइल नंबर ठीक है, मेल आईडी भी ठीक है। और telephone number and mail ID details भरने के बाद सिंपल सी करना है नेक्स्ट। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स में देख सकते हैं area code, AO type, range code, AO number है। और यहाँ पे देख सकते हैं for help on AO code select from the following, तो इंडियन सिटीजन सिलेक्ट कर लिया, स्टेट सिलेक्ट करना है और यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपका सिटी। और गाइज यहाँ पे जैसे ही आप स्टेट और सिटी सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे AO code आ जाएगा, तो आपके हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए AO code. और जैसे ही सिलेक्ट करेंगे देख सकते हैं एरिया कोड आ गया, AO type आ गया, रेंज कोड आ गया, AO number भी आ गया। और यहाँ पे नीचे की तरफ जाना है, सिंपल सी करना है नेक्स्ट। और यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स फाइनल स्टेप है। I and we have enclosed proof of identity, proof of address, proof of date of birth यहाँ पे है। जो भी आधार से आपका संबंधित है, आधार से ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करेगा पैन। और यहाँ पे नीचे की तरफ डिक्लेरेशन है, आपके नाम आएगा। यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए हिमसेल्फ, हर सेल्फ है, सो हिमसेल्फ और हर सेल्फ सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे प्लेस सिलेक्ट करना है, सो प्लेस दे दीजिए और यहाँ पे डेट सिलेक्ट कर लीजिए। सो डेट आज का डेट दिखाएगा, प्लेस सिंपल से प्लेस लिखना है यहाँ पे। और यहाँ पे प्लेस दे दिया, डेट ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। और यहाँ पे फाइनली करना है सबमिट। और गाइस देख सकते हैं please verify the complete application form and confirm your application is submitted, please confirm details. और यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स में देख सकते हैं enter Aadhaar first 8 digits. So simple से मैं यहाँ पे 8 डिजिट डाल देता हूँ आधार का फर्स्ट 8 डिजिट्स। सो मैंने मेरा आधार का फर्स्ट 8 डिजिट यहाँ पे डाल दिया। और यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हैं name of the full applicant, आप एक बार वेरीफाई कर लीजिए आपका नाम ठीक ठाक है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका टाइटल, पूरा नाम पैन कार्ड में जो प्रिंट होगा नेम यही रहेगा। टोटल आप स्पेलिंग चेक कर लीजिए, डेट ऑफ बर्थ चेक कर लीजिए, आपका फीमेल या फिर मेल, आपका जो जेंडर है सिलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं I hereby agree that my photograph is as available in my Aadhaar shall be printed on the PAN card. इसका मतलब है आपका आधार कार्ड में जो फोटोग्राफ है पैन कार्ड में भी एज it is आपका प्रिंट होगा। और नीचे की तरफ सब कुछ आप चेक कर लीजिए। और चेक करने के बाद सबसे नीचे आना है और नीचे आके करना है प्रोसीड। अगर प्रोसीड करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ एरर आता है तो सिंपल सी पेज को रिफ्रेश कर दीजिए एक बार।
और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं online PAN application, application type form 49A। यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट मांग रहा है, कौन सा मोड में आप पेमेंट करना चाहते हैं आप सिलेक्ट कर लीजिए। डिमांड ड्राफ्ट, ऑनलाइन पेमेंट जैसे कि है पेटीएम, वीजा, रुपे कार्ड कर सकते हैं। Online payment through bill desk, मैंने सिलेक्ट कर लिया बिल डेस्क को। और यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट चार्जेस इंफॉर्मेशन, तो सिंपल सी नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे चेक करना है I agree to the terms and service और करना है प्रोसीड टू पेमेंट। और गाइस कंफर्म पेमेंट का एक ऑप्शन आया है, यहाँ पे देख सकते हैं फ्री इंक्लूडिंग जीएसटी यहाँ पे है और यहाँ पे है आपका ट्रांजैक्शन आईडी और यहाँ पे करना है पे कंफर्म। और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड अवेलेबल है, debit card, internet banking, wallet and cash और क्यूआर कोड है और है यूपीआई। तो आपके हिसाब से जो भी अवेलेबल है आप सिलेक्ट कर लीजिए। सो मेरे पास इंटरनेट बैंकिंग है, मैं इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट करता हूँ। और यहाँ पे पेमेंट कंफर्मेशन के लिए एक हाई सिक्योरिटी पासवर्ड पूछा जाता है एसबीआई की तरफ से, तो सिंपल सी मैं पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ और करता हूँ कंफर्म। और गाइस देख सकते हैं your payment was successful, National Securities Depository Limited, इसको पेमेंट किया हमने और पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। सो ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं waiting for the response from BillDesk, it may take up to 1 minute, kindly do not refresh your page और क्लोज the browser. तो आपको ब्राउजर क्लोज भी नहीं करना है और आपका जो भी रिफ्रेश है पेज रिफ्रेश नहीं करना है। सो गाइस देख सकते हैं पेमेंट रिसिप्ट ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया, कंप्लीट सक्सेसफुली। यहाँ पे ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर है, date and time of transaction, payment amount है और बैंक रेफरेंस नंबर। तो सिंपल सी करना है कंटिन्यू। और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं Aadhaar authentication, authenticate Aadhaar to be proceed further. और यहाँ पे टोकन नंबर है, आपके नाम दिखाएगा, जेंडर दिखाएगा, डेट ऑफ बर्थ है और यहाँ पे आधार नंबर है। तो सिंपल सी यहाँ पे टिक करना है और यहाँ पे करना है ऑथेंटिकेट और यहाँ पे करना है कंटिन्यू विथ eKYC। और यहाँ पे देख सकते हैं OTP verification, token number, applicant name, Aadhaar और नीचे है OTP, यानी कि वन टाइम पासवर्ड आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आएगा जो आधार के साथ लिंक है। तो सिंपल सी यहाँ पे OTP डालना है और करना है सबमिट। एक चीज यहाँ पे ध्यान दीजिए, आप दो बार ही OTP generate कर सकते हैं। रीजनरेट OTP पे क्लिक करके अगर आपके पास OTP नहीं आता है तो दो बार कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं कर सकते हैं। तो ऊपर की तरफ आप पढ़ भी सकते हैं, डिटेल्स लिखा है। और सिंपल से मैं यहाँ पे OTP डाल देता हूँ और करता हूँ सबमिट।
और गाइज यहाँ पे मैंने OTP डाल दिया और फाइनली करना है सबमिट और यहाँ पे करना है कंटिन्यू विथ ई साइन और यहाँ पे आपको करना है आई here by authorised, यहाँ पे चेक करना है। और नीचे की तरफ देख सकते हैं आधार नंबर आपका डालना है और आधार नंबर डालने के बाद सिंपल सी करना है सेंड OTP और फिर से आपकी रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक OTP generate होगा, यानी कि वन टाइम पासवर्ड। और यहाँ पे मैंने OTP डाल दिया और सिंपल सी करना है फाइनली वेरीफाई OTP। Okay, आपका डिजिटल जो सिग्नेचर होता है वेरीफाई हो गया आधार ऑथेंटिकेट करके। सो गाइस जैसे कि देख सकते हैं पैन एप्लीकेशन कंप्लीट हो गया और एक एक्नॉलेजमेंट PDF file हमारे सामने है और इसका जो पासवर्ड है आपका डेट ऑफ बर्थ, यानी कि आपका पहला जो डालना होगा डेट, उसके बाद मंथ और उसके बाद ईयर। जैसे ही डालेंगे आप इस PDF को ओपन कर पाएंगे। और डिजिटल pan card आपकी रजिस्टर मेल आईडी पर, मतलब जिस मेल आईडी आपने अप्लाई करने के टाइम दिए थे उस मेल आईडी में 2 घंटे के अंदर आपको मिल जाएगा और फिजिकल pan card कुछ ही दिनों के अंदर आपकी एड्रेस पर आ जाएगा। तो गाइज यही था complete process PAN card apply करने की ऑनलाइन में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।